हेलो दोस्तों, आज हम history का चैप्टर फाइव जिसका नाम है Mass Media and History, इसका हम lecture नंबर वन स्टार्ट करने वाले हैं। तो देखो, इस चैप्टर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं कि Mass Media क्या होता है और उसकी history के बारे में हम लोग एक डिटेल स्टडी करने वाले हैं। तो Mass Media एक, आप बोल सकते हो, वो मीडियम होता है जो सबसे ज़्यादा लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचा पाए। तो अगर आप आज के ज़माने में देखोगे तो Mass Media के एग्जाम्पल होते हैं न्यूज़पेपर। तो न्यूज़पेपर देखो, अगर आपको किसी भी मासेस को, मतलब ढेर सारे इंसान, वो पीपल को एक ही बार में एक इन्फॉर्मेशन बतानी है तो वो आप अपनी उस इन्फॉर्मेशन को न्यूज़पेपर में लिख सकते हो, या फिर आप न्यूज़ चैनल्स पे दे सकते हो, या तो आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स कर इसको, ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स होते हैं इसके ऊपर आप अपने इन्फॉर्मेशन को पुट कर सकते हो, जिसकी वजह से ज़्यादातर लोग इसे देख पाएंगे। ये तो सबसे ज़्यादा मॉडर्न मीडियम हो गया हमारा Mass Media का, और सबसे ज़्यादा पुराना जो मीडियम था वो था न्यूज़पेपर। तो न्यूज़ चैनल्स उसके बाद आए और सबसे नए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स। तो देखो, हम लोग इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं कि introduction to Mass Media, Mass Media होता क्या है, Mass Media की history कैसी रही है, और हम लोग का, हम लोग के लाइफ में Mass Media का इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्यों है, और हम लोग एक क्रिटिकल अंडरस्टैंडिंग देखने वाले हैं कि information receive through Mass Media, क्योंकि देखो Mass Media के, Mass Media की वजह से हम लोग को जो भी इन्फॉर्मेशन मिलती है वो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमेशा सही रहे, वो सही भी हो सकती है, गलत भी हो सकती है। तो इसीलिए हम लोग को एक क्रिटिकल अंडरस्टैंडिंग रहनी चाहिए उस इन्फॉर्मेशन के ऊपर। तो हम लोग ये देखेंगे कि इसका इंपॉर्टेंस क्यों है इतना, हम लोग को आगे एक एग्जाम्पल भी दिखेगा इसके ऊपर। फिर 5.5 में हम लोग देखने वाले हैं Mass Media and professional opportunities, मतलब Mass Media के फील्ड में हम लोग को कौन सी कौन सी प्रोफेशनल अपॉर्चुनिटीज़, मतलब जॉब, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ देखने को मिलती है। तो देखो यहाँ पे एक आपको ब्लू बॉक्स दिया है, ये मैं रीड करता हूँ कि what could be the reason. तो एक बार मैं आपको बता ही देता हूँ ये क्या है कि मतलब कि पुराने ज़माने में मुग़ल एम्पायर के टाइम पे अगर किसी को न्यूज़ पहुँचानी है दिल्ली में कि एक फेमाइन आ गया, मान लो ये जो महाराजा था, ये जो किंग था वो टाइम का मुग़ल एम्पायर का किंग, वो दिल्ली में रहता था और बिहार में एक फेमाइन आ गया, तो अभी वहाँ की जनता को इस किंग को बताना है कि बिहार में एक फेमाइन आ गया है, वहाँ पे आप थोड़ा सा खाना और पानी भिजवाने की व्यवस्था करो। तो इससे क्या होगा, यहाँ पे क्या पूछा है कि how much time would it take for the aid to reach Bihar after the Badshah heard that news. तो देखो वो टाइम पे तो हमारे पास कोई भी न्यूज़पेपर नहीं थे, टेलीविज़न नहीं थे, टीवी चैनल्स नहीं थे, और यहाँ तक कि हमारे पास ट्रेन्स और आप बोल सकते हो कार्स भी नहीं थे। तो इसकी वजह से उन्हें बैलगाड़ी पर जाना पड़ता। तो वो ऐसे बैलगाड़ी पर वो जाते अगर वो बैलगाड़ी पर जाते तो उन्हें कम से कम छः से सात दिन लग जाते हैं बिहार से वहाँ तक आने में। तो मान लो फेमाइन पड़ा है सेकेंड डेट को, सेकेंड आप कोई भी मंथ ले लो और आपको आपको पता रहेगा कि वैसे भी हमारे पास ट्रेन कार्स कुछ नहीं थे तो जो एड आएगी पहले तो तीन चार दिन लग जाएँगे दिल्ली तक पहुँचने में और फिर दिल्ली से वापस आने में भी चार पाँच दिन लग जाएँगे। तो total seven to eight days का टाइम लग जाएगा ये बिहार तक एड पहुँचने में। पर क्या आज के ज़माने में ऐसा होता है? आज के ज़माने में ऐसा नहीं होता है। सात से आठ दिनों में तो कितने सारे लोग भूख से मर भी जाएँगे। पर आज के ज़माने में अगर हम लोग को ऐसा पता चला कि कोई स्टेट में फेमाइन है, हम लोग सीधा एक सेकंड में हम लोग को पूरी इन्फॉर्मेशन मिल गई और हम लोग सीधा प्लेन से भिजवा देंगे पूरी एड। तो देखो आगे क्या दिया है, मैं इसे हाईलाइट करते आपको ज़्यादा समझेगा। The mass media contains, जो Mass Media वर्ड है इसके अंदर ये दो वर्ड से बना हुआ है। एक तो मास, मास का मतलब होता है एग्रीगेशन ऑफ पीपल, मतलब ढेर सारे आ, आप बोल सकते हो इंसानों का समूह। मतलब कि एक बार मैं पूरा आपको बता दें तो आपको मतलब समझेगा। Media means various methods, various modes of communication, मतलब वो मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन जो हमें मासेस तक इंफॉर्मेशन पहुँचाने में हेल्प करते हैं। मासेस कौन? ज़्यादातर लोगों तक। आप इसका अगर मतलब निकालोगे तो इसका मतलब होता है कि spreading information, modes of communication. आप इसको सिंपल वर्ड्स में बोल सकते हो मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन, मतलब कि न्यूज़पेपर्स, टीवी प्रोग्राम्स, यही सब ये कम्युनिकेशन है। Which spread information, information through most people, मतलब ज़्यादातर लोगों तक जो भी मीडियम इंफॉर्मेशन स्प्रेड करते हैं उन्हें हम बोलते हैं Mass Media. ठीक है, और आगे दिया है thus mass media is a field of mass communication. तो देखो यही तो हम लोग ने अभी पढ़ा है कि मास कम्युनिकेशन मतलब ज़्यादातर लोगों तक कम्युनिकेट करना। We can easily send some information to far away destination through a medium of communication. तो देखो आज के मीडियम में हमारे पास मोबाइल फ़ोन्स है, अगर चाहे कोई इंसान दुनिया के कोई भी कोने में रहे, हम लोग अगर उसको एक मैसेज करेंगे वो एक सेकेंड में उसको पहुँच जाएगा और उसको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। पर क्या ओल्डन डेज में ऐसा था? ओल्डन डेज में ऐसा नहीं था। A crier would run in the streets beating drum and crying important news according to the orders of the king. तो देखो आपने पुराने ज़माने के ऐसे फिल्म्स और मूवीज़ में ऐसा देखा रहेगा, ये अगर आप छोटा भीम भी देखते रहोगे तो आपने कभी ना कभी तो ऐसा देखा रहेगा कि महाराजों को मान लो उस किंग को कोई अनाउंसमेंट करनी थी, तो वो क्या बोलेगा, वो अपने गार्ड्स को बोलेगा कि ये अनाउंसमेंट आप ये विलेज में या फिर वो जहाँ पे भी रहता था वहाँ पे करो। तो वो जो भी उसके सैनिक है वो क्या करेंगे, एक सैनिक के हाथ में एक पेपर पे सब कुछ लिखा रहेगा जो उसे बोलने का है, और उसके पीछे तीन चार सैनिक रहेंगे जो कि ड्रम बजाएँगे, ड्रम या फिर कोई भी ऐसा एक ढोल वो बजाएँगे जिसकी वजह से ज़्यादातर जो लोग हैं उनका ध्यान इस सैनिक की तरफ आएगा। और फिर ये सैनिक क्या करेगा कि वो चिल्ला चिल्ला कर इस न्यूज़ को पढ़ेगा, ये जो न्यूज़ है बोलेगा सुनो सुनो सुनो, आज महाराजा ने सारी जनता को राज दरबार में इकट्ठा होने के लिए कहा है। तो ये ऐसी यही न्यूज़ चिल्ला चिल्ला के बोलते जाएगा। तो इससे क्या होगा, जो भी आम जनता वहाँ पे काम कर रही है उसके कान में ये सारी न्यूज़ जाएगी और फिर वो क्या करेगी, वो जनता वो जाके दूसरे लोगों को बताएगी। वो बोलेगी क्या तुम्हें पता है आज सैनिक ने बोला है कि हमें राज दरबार में जाना है। वो बोलेगा अरे मुझे पता ही नहीं था, चलो मैं भी चलूँगा। तो ऐसे ये लोग एक दूसरे से बोलते जाएँगे जिसने सुना है, और रात शाम तक सारी जनता राज दरबार में इकट्ठा हो जाएगी। तो ये था पुराने ज़माने का कम्युनिकेशन। अभी अगर आपको टीचर को मीटिंग में बुलाना रहता है तो टीचर आपको सीधा क्लासरूम में मैसेज भेज, भेज देती है कि tomorrow you have to come with your parents in the parents meeting. तो देखो ये है मॉडर्न मीन ऑफ कम्युनिकेशन। तो आगे दिया history ऑफ Mass Media. तो अभी Mass Media की हम लोग history देखने वाले हैं। तो सबसे पहला जो Mass Media का कम्युनिकेशन का मीडियम था वो था हमारा न्यूज़पेपर। तो printing technology of newspapers were introduced in India after the arrival of British. तो जब ब्रिटिशर्स आए उन्होंने प्रिंटिंग न्यूज़पेपर्स की प्रिंटिंग को इंडिया में स्टार्ट किया। तो people started receiving various information through newspapers. The newspaper became the first medium of mass information. तो इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि newspapers first medium of mass information थे, क्योंकि यही सबसे पहला एक तरीका था जिससे हम ज़्यादातर लोगों तक कांटेक्ट कर पाए और उन्हें इंफॉर्मेशन दे पाए। अब circulating information and knowledge among the people. तो देखो यहाँ पे भी वही दिया है। अभी हम न्यूज़पेपर्स के बारे में थोड़ा देखने वाले हैं कि newspaper is a publication which mainly prints news, editorials, people's opinion, entertaining और अदर सप्लीमेंट्री कंटेंट। तो न्यूज़पेपर से हम लोग को ज़्यादातर यही ऐसी एडिटोरियल्स देखने को मिलेंगे। पीपल्स ओपिनियन मतलब आपने भी देखा रहेगा कि कभी-कभी पीपल अपना ओन ओपिनियन भी दे देते हैं न्यूज़पेपर्स में। और फिर एंटरटेनिंग मतलब कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड आपको कोई इन्फॉर्मेशन मिल गई तो ये हो गया हमारा एंटरटेनिंग। और कुछ सप्लीमेंट्री कंटेंट्स की मतलब कि और भी बहुत सारे जो वो टाइम पे वर्ल्ड में हो रहे हैं। It is printed and distributed regularly at definite time interval. तो देखोगे आज के ज़माने में जो भी न्यूज़पेपर्स होते हैं वो हर दिन प्रिंट होते रहते हैं। तो हम लोग बोल सकते हैं कि आज के ज़माने में जो इंटरवल है न्यूज़पेपर्स का वो है एक दिन का, एक एक दिन पे न्यूज़पेपर्स प्रिंट होते जाते हैं। तो देखो आगे दिया कि newspaper provide various local and national, local national and international news Newspapers are historical documents which record current events. देखो न्यूज़पेपर अगर आप एक खोल के कभी देखोगे आपको कहाँ से कहाँ तक इन्फॉर्मेशन मिलेगी, चाहे वो आपके लोकल डिस्ट्रिक्ट में uh, कोई भी इवेंट हुआ हो या तो कोई इंटरनेशनल लेवल पे, वहाँ से लेके इंटरनेशनल लेवल पे कोई बड़ा इवेंट हुआ हो, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको अपने लोकल न्यूज़पेपर में ज़रूर देखने को मिलेगी। तो हम लोग इसीलिए हम लोग बोल सकते हैं कि न्यूज़पेपर्स एक हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट है जो करंट इवेंट्स को रिकॉर्ड करके रखता है, क्योंकि उस बाकी हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट से बहुत ज़्यादा सिमिलर है। तो प्रीकर्सर्स ऑफ न्यूज़पेपर्स में हम देखने वाले हैं कि न्यूज़पेपर्स के पहले ऐसे कौन से मीडियम थे जो थोड़े बहुत न्यूज़पेपर से मिलते जुलते थे। तो हम लोग देखने वाले before the beginning of common era there was a custom of Egypt of placing inscription with royal decrees at public place. तो वो टाइम पे क्या होता था कि इजिप्शियंस के टाइम पे तो हम, हमारे पास कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी न्यूज़पेपर्स की, तो वो टाइम पे इजिप्ट में जो भी एरिया है, मतलब मान लो राजाओं की एक अनाउंसमेंट करनी है और सैनिकों को ज़्यादातर लोगों तक इस इंफॉर्मेशन को पहुंचाना है, तो वो क्या करेंगे, वो एरिया पर वो लोग जाएंगे जहाँ पर सबसे ज़्यादा लोगों का आना जाना रहता है। इस एरिया में मान लो ज़्यादातर लोगों का आना जाना लगा रहता है इसी एरिया में, ये समझ लो कोई मार्केट है या फिर कोई जगह है जहाँ पे खरीदी होती है, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग आएंगे। तो लोग क्या करेंगे, वहाँ के इलाके में एकदम बड़े पत्थर पे ये लोग ढेर सारी इन्फॉर्मेशन लिख देंगे। कहते पत्थर बड़ा भी होता है तो इतना छोटा भी होता है, मतलब उसकी एक जगह बनी रहती है कि यहाँ पर ये सब लिखा रहेगा कि जो भी उन लोग को अनाउंसमेंट करनी रहती है वो यहाँ पे लिखा रहेगा। तो ये लोग जब आम जनता यहाँ पे आएगी, सब लोग कोई सामान खरीदना है, वो इसे देखेगा, इसकी नज़र पड़ेगी और फिर वो देखेगा कि इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, कि अगर महाराजा ने इन लोग को बुलाया है अपने राज दरबार में, ये सब जो, जो भी इन्फॉर्मेशन रहेगी वो लोग इसको देखेंगे और फिर घर पे जाके ये और भी लोगों को बताएंगे। तो इससे क्या हो गया, इन्फॉर्मेशन स्प्रेड हो गई और ज़्यादातर लोग वहाँ पे आ गए। और फिर एम्परर अशोका का भी एक सिमिलर मेथड था ऐसा ही अपने सब्जेक्ट्स तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाने का। फिर रोमन एम्पायर में क्या हुआ कि royal decrees were royal decrees were written on papers and those were distributed in all region. तो उनके टाइम पे क्या होता था कि ऐसे ढेर सारे पेपर्स वो लोग लेते थे और पेपर के ऊपर ये लोग ढेर सारी इन्फॉर्मेशन लिखते थे, जो इन लोग को अनाउंसमेंट करनी वो अनाउंसमेंट लिखते थे और ज़्यादातर लोगों तक ये लोग बांट देते थे सारे रीजन में। मतलब ये आप समझ सकते हो पैम्फलेट होते थे पुराने ज़माने के। आज के ज़माने में भी अगर आप देखोगे किसी को अपना पब्लिसिटी या कुछ करना है तो, तो वो लोग पैम्फलेट देते हैं लोगों को। तो ये लोग भी ऐसे ही ज़्यादातर लोगों को ये सारे रॉयल डिक्रीज दे देते थे जो कि पेज के ऊपर लिखे रहते हैं। चलो देखते हैं अभी आगे क्या दिया। They also contain information of various event taking in the nation and its capital. तो देखो ये एक न्यूज़पेपर से बहुत ज़्यादा सिमिलर है कि उस नेशन के कैपिटल में और पूरे नेशन में जो भी इवेंट हो रहे हैं ये उन्हें रिकॉर्ड करता था।
तो ड्यूरिंग जूलियस सीजर्स रेन, जब जूलियस सीजर का रेन था तभी एक न्यूज़पेपर जैसा वो वहाँ पे डॉक्यूमेंट बनता था उनके टाइम पे, जिसका नाम था एक्टा डुइरना। और इसका मतलब ही क्या था, act of every day. Newspaper भी तो वही होता है जो हर दिन जो भी घटनाएँ घटती है न्यूज़पेपर के अंदर वो आ जाती है अपडेट होके। तो एक्टा डुइरना एकदम सेम न्यूज़पेपर को रिप्रेजेंट करता है। Use to be place at public places in Rome. तो ये ये जो न्यूज़पेपर था एक्टा डुइरना, ये पब्लिक प्लेसेस मतलब कि वहाँ पर ये भी वही जगह है जहाँ पे सबसे ज़्यादा लोगों का आना जाना लगा रहता है। और फिर ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव वे बन गया conveying of conveying commands to people. तो देखो आगे क्या दिया कि in seven century C E royal dictates, मतलब ये जो रॉयल डिक्टेट्स है ये भी एकदम न्यूज़पेपर से सिमिलर होते थे, ये डिस्ट्रीब्यूट किए जाते थे कभी इंग्लैंड में। सेवेंटी सेवन सेंचुरी मतलब कि थोड़ा सा हम लोग आगे आगे टाइम में, तो ये टाइम पे तो पेपर्स अच्छे से डिस्कवर भी हो गए थे सेवन हंड्रेड ए सी में आफ्टर क्रिश्चियन एरा, या फिर आप सी ई ई सी ई भी बोल सकते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं Christian Christian era, after Christ या फिर क्रिश्चियन एरा। तो देखो ये टाइम पे पेपर्स के ऊपर वैसी सारी ढेर सारी इन्फॉर्मेशन दी रहती थी और ये पब्लिक प्लेसेस पे डिस्ट्रीब्यूट कर दी जाती थी। तो देखते हैं आगे क्या दिया है, occasionally giving information about various important event, ये भी एकदम न्यूज़पेपर के सिमिलर है कि ट्रैवलिंग, हाँ और ये वाला एक है कि travellers arriving from far away places would add spice to stories from these places and narrate it to local people. तो ये भी एक मीडियम था पुराने ज़माने में जब न्यूज़पेपर्स नहीं थे, एक मीडियम था इन्फॉर्मेशन का कि ट्रैवलर्स आते थे, दूर दूर से ट्रैवलर्स आते थे, अलग अलग कंट्री से आते थे, या या फिर वो लोग दूसरी कंट्रीज़ में गए, फिर दूसरी कंट्री से वापस आके जनता को कहानियाँ सुनाते थे कि मैंने ऐसा देखा वहाँ पे, ऐसा था, ये वो था, वो ये था, ऐसे सारी स्टोरी सुनाते थे। और वो लोग कभी भी सिंपल स्टोरी थोड़ी सुनाएंगे, वो लोग स्पाइस डाल के सुनाएंगे ताकि उनकी स्टोरी ज़्यादातर लोग सुने और उन्हें ज़्यादातर लोगों का अटेंशन मिले। तो इसीलिए ये बोलेंगे, समझ लो एक कोई कंट्री में गया और वहाँ का राजा थोड़ा सा स्ट्रिक्ट था, तो मतलब कि वो स्पेन से कोई दूसरी कंट्री में चले गया, मान लो वो चले गया, आ, आप बोल सकते हो केन्या या फिर कौन सी कोई एक कंट्री का नाम लेते हैं, मान लो चाइना में चले गया, तो चाइना में वो टाइम का जो रूलर था वो रूलर था चंगेज़ खान, मान लो चंगेज़ खान वो टाइम का रूलर था और ये वहाँ पे गया था। स्पेन का एक ट्रैवलर चाइना में गया, चाइना से होके आया, तो वो जब वापस आएगा चाइना से तो अपने लोगों को क्या बताएगा कि मैंने वहाँ पे देखा वो बहुत ही ज़्यादा क्रूर राजा था, वो बात बात पे सब लोग को मरवा देता था, सबसे ज़्यादा लोगों की इसने जान ली है। फिर ऐसे ऐसे करके स्पाइस डालता था वो, और स्पाइस कैसे डालेगा कि अगर किसने किसी ने भी उसके खिलाफ बोला सीधा उसका सर अलग करवा देता था, या अगर वो उसने ऐसा नहीं किया तो भी वो ऐसा बोलेगा ताकि उसको थोड़ा स्पाइस डालेगा ताकि उसकी स्टोरी ज़्यादा तक ज़्यादातर लोगों को अच्छी लगे।
तो ये भी एक मीडियम था इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करने का, बस ये बहुत ज़्यादा इररेलेवेंट मीन था इन्फॉर्मेशन को स्प्रेड करने का। और फिर जब हाँ एक और बात कि जब उसने आम जनता को बताया इसके बारे में, तो देखो यहाँ पे अगर मान लो मैं आपको ये बता रहा था यहाँ से कि अगर मान लो ये जो है ट्रैवलर, इसने ढेर सारे लोगों को स्टोरी सुनाई, तो अभी ये लोग तो अपने तक रुकने नहीं वाले, ये लोग भी और लोगों को स्टोरीज सुनाएंगे और दूसरे लोगों को जाके ये लोग स्टोरीज सुनाने वाले। और ऐसा भी नहीं है, वो भी तो इंसान थे इसी ट्रैवलर के जैसे, तो ये लोग अपनी भी स्टोरीज इसमें डालेंगे, अपना भी स्पाइस डालेंगे। तो ऐसे स्पाइस डाल डाल के सब लोग एक दूसरे तक कहानियाँ पहुँचाते थे, इसलिए थोड़ा इररेलेवेंट मीन था इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करने का। तो अभी हम देखेंगे बंगाल गैजेट। तो बंगाल गैजेट क्या था? वो था first newspaper, English newspaper of India. First English newspaper of India was printed on 29 January 1780। आपको डेट याद रखनी है अच्छे से। It was named as Calcutta General Adviser और बंगाल गैजेट। तो इसके दो नाम थे, एक बंगाल गैजेट और एक कैलकाटा जनरल एडवाइसर। और इसको स्टार्ट किसने किया था? इसे किया था स्टार्ट जेम्स अगस्टस हिकी, जो कि एक आयरिश जेंटलमैन थे, इनके द्वारा इसे स्टार्ट किया गया था। तो आपको अच्छे से याद रखना है कि आपको क्या क्या याद रखना है। मैं एक बार यहाँ पे लिख देता हूँ, इसको मैं हाईलाइट ही कर देता हूँ कि आपको इसमें क्या क्या याद रखना है कि फर्स्ट इंग्लिश न्यूज़पेपर प्रिंट हुआ था 29 जनवरी 1780, उसका नाम था कैलकाटा जनरल एडवाइसर या फिर बंगाल गैजेट, और इसे स्टार्ट किया था जेम्स अगस्टस हिकी ने। तो सेकंड है हमारा दर्पण। यहाँ पे हम ढेर सारे न्यूज़पेपर्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो दर्पण में हम हमारे हमारे पास दिया था newspaper Darpan was started in the year 1832। तो देखो अब ये आपको डेट याद रखनी है कि मुंबई में भी ये स्टार्ट हुआ था, ये तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको डेट याद रखनी है। फिर बाल शास्त्री जाम्भेकर इस न्यूज़पेपर के एडिटर थे, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि दर्पण न्यूज़पेपर स्टार्ट हुआ था 1832 में, उसके एडिटर थे बाल शास्त्री जाम्भेकर ये, और इनके बर्थडे को हम एज अ फेस्टिवल भी सेलिब्रेट करते हैं। फेस्टिवल नहीं, आप बोल सकते हैं as a national journalist day हम लोग सेलिब्रेट करते हैं इसे, इनके बर्थडे को। With the newspaper the, uh, printed in the news printed in Darpan can be Darpan can be reviewed to know about the political, economic, social and cultural event of those times. तो 1832 मतलब कि हम लोग नाइनटीन सेंचुरी या फिर लेट नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पे जो भी इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल इवेंट थे इंडिया के, इसको एनालाइज करने के लिए और स्टडी करने के लिए हम लोग उस टाइम के दर्पण न्यूज़ को भी रिव्यू कर सकते हैं, उसे पढ़ के हम लोग को इन्फॉर्मेशन मिलेगी। और इस न्यूज़पेपर में ढेर सारे हम लोग को टाइटल के अंडर न्यूज़ मिलती थी, जैसे कि the account of expenditure from the administrative division from the three administrative division of East India Company, the danger of Russian attack on the nation, appointment of a committee for cleanliness of society, remarriagement, remarriage of Hindu widows, the inception of the theatre at Calcutta, achievement of Raja Rammohan Roy.
in England. तो ये सारी इन्फॉर्मेशन या ये सारे टाइटल के अंडर हमें इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती थी। तो इनमें से जो Hindu remarriage of Hindu widows है, ये एक ज़्यादा इम्पोर्टेंट इनका था टाइटल। और इंसेप्शन ऑफ, नहीं ये नहीं, अचीवमेंट ऑफ राजा राम मोहन रॉय भी एक इम्पोर्टेंट टाइटल था इनके, इनके न्यूज़पेपर में। Reporting of such news throws light on various historical events of those days. तो जब हम लोग ये पढ़ेंगे हम लोग को तभी मालूम पड़ेगा कि वो टाइम पे क्या-क्या प्रॉब्लम्स थे इंडिया पे और क्या-क्या मेजर्स लिए गए लोगों के द्वारा उसे ओवरकम करने के लिए। तो अभी हम लोग देखने वाले क्या है Prabhakar. This newspaper was started by Bhau Mahajan. Bhau Mahajan ने इस न्यूज़पेपर जिसका नाम है प्रभाकर इसे स्टार्ट किया था। History of French Revolution and Shatpatre, the letters by Lokahitwadi Gopal Hari Deshmukh aimed at creating social awareness were published in this newspapers. तो ये तीन इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो इन न्यूज़पेपर्स में पब्लिश की गई थी प्रभाकर न्यूज़पेपर में। पहला है फ्रेंच रेवोल्यूशन, फिर है शतपत्रे, फिर जो है लो लेटर्स बाय लोकाहितवाड़ी जो लेटर्स लिखे गए थे गोपाल हरि देशमुख के द्वारा, और इन लेटर्स का जो एम था वो था क्रिएटिंग सोशल अवेयरनेस, सोसाइटी में अवेयरनेस फैलाना। ये सब हम लोग यहाँ पे इस प्रभाकर न्यूज़पेपर में प्रिंट करते थे, हम लोग नहीं, भाऊ महाजन। तो अभी हम लोग देखने वाले हैं कि ज्ञानोदय क्या है। इसे प्रोनाउंस ज्ञानोदय करते हैं, पर आप स्पेलिंग में मिस्टेक मत करना, ये ज्ञानोदय स्पेलिंग वाइज होता है, पर हम लोग उसको ज्ञानोदय बोलते हैं। कि ज्ञानोदय इस न्यूज़पेपर ने एशिया का मैप प्रिंट किया था 1842 में और यूरोप का भी मैप प्रिंट किया था साल 1851 में। तो honour of printing and illustration in the Indian newspaper first time goes to Jnanodaya. तो एक चीज़ का प्रिंटिंग और उसका इलस्ट्रेशन इंडियन न्यूज़पेपर में पहली बार ज्ञानोदय ने किया था। The news of installation of telegraph was use, uh, uh, use for electric transmission news can be seen in Jnanodaya. तो जिस टाइम पे टेलीग्राम का इन्वेंशन हुआ था वो वाला टेलीग्राम नहीं जो आज आप यूज़ करते हो। पुराने ज़माने में क्या था, मोबाइल फ़ोन्स नहीं थे, तो टेलीग्राम एक ऐसा दिखता था, एक ऐसा करके रहता था। इसके, इसके ऊपर जब भी आप ऐसे टैप करते थे, इसके ऊपर आपको अपना फिंगर रख के टैप करना रहता था, तो ये ऐसे टैप इस पे होता और फिर इलेक्ट्रिक सिग्नल्स जनरेट होते, तो ये इलेक्ट्रिक सिग्नल वायर्स के थ्रू दूसरे टेली दूसरी जगहों पर जाते। तो इससे क्या होता है, ये इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करने का बहुत ज़्यादा फास्ट तरीका बन गया वो टाइम के लिए। तो इसी को हम लोग टेलीग्राम बोलते हैं। आप इस पर टैप टैप करते रहते हो, अरे ये रफ हो गया, हाँ। तो देखो इस, इस पर आप ऐसे टैप टैप करते रह, रह, रहते हो, ये आपका फिंगर है, आप इसे टैप टैप करोगे तो इस पर इलेक्ट्रिक सिग्नल्स जनरेट होंगे और यही सिग्नल्स वायर्स के थ्रू दूसरी जगहों पर जाएंगे जहाँ से कनेक्टेड है।
और जो रेलवेज़ का स्टार्टिंग इंडिया में हुआ, आपने मुझे लगता है कि नाइन्थ में एक चैप्टर भी पढ़ा रहेगा कि मुंबई में रेलवे स्टार्ट हुआ था। तो वो उस रेलवे जो स्टार्ट हुआ था उसकी भी इंफॉर्मेशन हमें इस न्यूज़पेपर में देखने को मिली। और फिर वो कौन से टाइटल के अंदर अंडर प्रिंट हुआ? चाक्या मासोबा मतलब मासोबा विथ व्हील्स इसका मीनिंग है ये, पर जो टाइटल था वो था Chakya Masoba. It also printed the news of Indian war of independence 1857 तो जो वॉर हुआ था इंडिया इंडिया का रिवोल्ट फ़र्स्ट रिवोल्ट हुआ था 1857 में, वो वो भी इसने प्रिंट किया था इस न्यूज़पेपर ने। फिर न्यूज़पेपर वो टाइम के न्यूज़पेपर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन गए सोशल अवेयरनेस फैलाने के लिए, कि जैसे कि बहुत ज़्यादा वो लोग इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने लगे प्ले करने लगे। जैसे कि एक न्यूज़पेपर था इंदु प्रकाश। इंदु प्रकाश क्या करता था? वो विडो के रीमैरिज एक्ट को सपोर्ट करता था। मतलब कि वो टाइम पे एक बार विडो का अगर हस्बैंड मर गया तो उसे पूरा, उसको सारे के सारे उसको राइट छीन लिए जाते हैं, फिर उसको घर में ही हमेशा रहना पड़ता है। तो क्या अगर उनकी रीमैरिज होगी तो ये सारे जो भी उन लोगों के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगते हैं वो सब हट जाएँगे। लेकिन वो टाइम पे अलाउड नहीं था तो इसीलिए इंदु प्रकाश ये सब सपोर्ट करते थे रीमैरिज एक्ट को, ताकि वुमेन के राइट्स नहीं छीने जाए। दीन बंधु एक न्यूज़पेपर था जो कि रिप्रेजेंट करता था masses of Indian people Indian society Bahujan Samaj जिसे हम लोग बोलते हैं। और इसे किसे स्टार्ट किया था? महात्मा ज्योतिराव फुले के एक क्लोज एसोसिएशन जिसका नाम है कृष्णराव भालेकर। देखो यहाँ पे आप लोग मिस्टेक करते हो, आप आप यहाँ पे इतना देख लेते हो कि महात्मा ज्योतिराव फुले का नाम है मतलब दीन बंधु उन्होंने स्टार्ट किया। इसे उन्होंने स्टार्ट नहीं किया था, इसे स्टार्ट किया था कृष्णराव भालेकर ने, जो कि दोस्त थे महात्मा ज्योतिराव फुले के। और फिर हम लोग को ढेर सारे इश्यूज़ को जानने को मिलता है जो कि वो टाइम पे चल रहे थे इन न्यूज़पेपर्स को रीड करते हुए। तो देखो यहाँ पे वो वाला दिया है कि बाल शास्त्री जाम्बेकर के फ़र्स्ट एडिटर थे इंडिया के, इंडिया में कोई भी इंडियन न्यूज़पेपर के, और वो मराठी में था। वो न्यूज़पेपर मतलब फ़र्स्ट न्यूज़पेपर जो मराठी में था उसके एडिटर। तो इनके बर्थ डेट जो कि है सिक्स जनवरी, हम लोग इसको देखते हैं एज अ पत्रकार दिन या फिर नेशनल जर्नलिस्ट डे महाराष्ट्र में। तो इसको आप नेशनल हटा सकते हो क्योंकि हम लोग सिर्फ महाराष्ट्र में इसको मानते हैं ऐसा। तो आप बोल सकते हो जर्नलिस्ट डे या फिर पत्रकार दिन। तो देखो अभी हमारा दो दो पार्ट तो हम लोग ने कंप्लीट कर लिया, दो पेज। फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग ट्राई करेंगे कि, कि हमारा केसरी एंड मराठा से लेकर टेलीविज़न या फिर why do we need mass media तक तो कंप्लीट ही हो जाए। तो यहाँ पे हम लोग इस लेक्चर को मुझे लगता है यहाँ पे एंड करना चाहिए। तो मुझे ऐसा उम्मीद है कि मैंने अभी तक आपको जो भी समझाया तो आपको सब अच्छे से समझा होगा और आपके सारे कंसेप्ट क्लियर रहेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आगे कराऊंगा, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई करते रहो और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.